अध्याय तेरह, kriya verb. kriya शब्द कृ धातु से बना है, जिसका अर्थ है करना। kriya का अर्थ है काम करना। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। प्राचीन काल में हरीशचंद्र नाम के एक राजा थे। वह बहुत दयालु थे। वह अपनी प्रजा से बहुत प्यार करते थे। वह सभी प्राणियों की रक्षा करते थे। सत्य का पालन करना उनका प्रमुख धर्म था। उन्होंने अपना संपूर्ण राज्य एक साधु को दान दे दिया। दक्षिणा देने के लिए उन्होंने स्वयं को, पत्नी को और पुत्र को भी बेच दिया। अंत में उन्हें स्वर्ग की प्राप्ति हुई। उपर्युक्त वाक्यों में रंगीन छपे शब्द किसी कार्य का करना या होना बता रहे हैं, इसलिए इन्हें kriya कहते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, जो शब्द किसी कार्य का करना या होना बताते हैं, उन्हें kriya कहते हैं। kriya वाक्य का महत्वपूर्ण अंग है, इसके बिना वाक्य अपूर्ण रहता है। kriya कर्ता के लिंग, वचन, पुरुष एवं काल के अनुसार परिवर्तित होती है। जैसे लड़का बैठा है, लड़की बैठती है, लड़के बैठेंगे, लड़के बैठते हैं, मैं बैठता हूँ, लड़के बैठ रहे हैं, तुम बैठते हो, मैं बैठती हूँ, लड़का बैठता था। धातु, kriya के मूल रूप को धातु कहते हैं, जैसे पढ़ता, पढ़ते, पढ़ रहा, पढ़ रही, पढ़ रहे, पढ़ा, पढ़े आदि में पढ़, पठ धातु है। धातु का अर्थ है kriya के सभी रूपों को धारण करने वाला मूल रूप। खेल, सो, हंस, लिख, देख, बैठ आदि धातुएँ हैं। इनमें ना प्रत्यय जोड़ने से kriya का सामान्य रूप बन जाता है, जैसे खेलना, सोना, हंसना, लिखना, देखना, बैठना आदि। धातु के भेद, काइंड्स ऑफ रूट। धातु के निम्नलिखित भेद होते हैं। एक, सामान्य मूल धातु। अन्य शब्दों की तरह भाषा में कुछ kriya अथवा धातुएँ भी रूढ़ हो गई हैं। इन्हें मूल या रूढ़ धातु कहते हैं। क्योंकि ये यौगिक और व्युत्पन्न नहीं होती, इसलिए इन्हें सरल धातु भी कहते हैं। मूल धातु में ना जोड़कर सामान्य धातु बनाई जाती है, जैसे खाना, पीना, सोना, पढ़ना, लिखना, आना, जाना आदि सामान्य धातुएँ हैं। दो, व्युत्पन्न धातु। मूल धातुओं में प्रत्यय लगाकर जो धातुएँ बनती हैं उन्हें व्युत्पन्न धातु कहते हैं, जैसे पीना से पिलाना, करना से करवाना, काटना से कटना, खोलना से खुलना आदि। मूल धातुएँ अकर्मक या सकर्मक होती हैं। मूल अकर्मक धातुओं से व्युत्पन्न सकर्मक धातु और मूल सकर्मक धातुओं से व्युत्पन्न अकर्मक धातुएँ बनती हैं, जैसे मूल अकर्मक, व्युत्पन्न सकर्मक, उड़ना, उड़ाना, उठना, उठाना, मूल सकर्मक, व्युत्पन्न अकर्मक, काटना, कटना, उठाना, उठना। तीन, नाम धातु, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण शब्दों से जो धातुएँ प्रत्यय लगाकर बनती हैं, उन्हें नाम धातु कहते हैं, जैसे संज्ञा से लालच, ललचाना, लाज, लजाना, शर्म, शर्माना, टक्कर, टकराना, फ़िल्म, फिल्माना, हाथ, हथियाना, लात, लतियाना, महक, महकाना। इन धातुओं से बनी क्रियाएँ नाम धातु क्रियाएँ कहलाती हैं। विशेषण से चिकना, चिकनाना, गरम, गरमाना, लंगड़ा, लंगड़ाना, साठ, सठियाना, दोहरा, दोहराना। सर्वनाम से अपना, अपनाना। चार, मिश्र धातु। कुछ संज्ञा, विशेषण और क्रिया विशेषण शब्दों के बाद करना, होना, देना आदि के संयोग से जो धातुएँ बनती हैं, उन्हें मिश्र धातु कहते हैं। जैसे काम करना, काम होना, दर्शन करना, दर्शन होना, कष्ट देना, याद आना, पसंद आना, मार खाना आदि। पाँच, अनुकरणात्मक धातु। जो धातुएँ किसी ध्वनि के अनुकरण पर बनाई जाती हैं, उन्हें अनुकरणात्मक धातु कहते हैं। जैसे टन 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 टनाना, हिन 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 हिनाना, खट खट खटखटाना, झनझन झनझनाना आदि। इन धातुओं से बनी क्रियाएँ अनुकरणात्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। क्रिया के भेद काइंड्स ऑफ़ verb क्रिया का वर्गीकरण निम्नलिखित दो आधारों पर किया जाता है। क, कर्म के आधार पर, ख, प्रयोग अथवा संरचना के आधार पर। क, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद माने जाते हैं। एक, सकर्मक क्रिया। दो, akarmak kriya. एक, सकर्मक क्रिया। जिस क्रिया को कर्म की अपेक्षा होती है, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। अर्थात, जिस क्रिया के साथ कर्म हो या होने की संभावना हो, वह सकर्मक क्रिया कहलाती है। इस क्रिया के व्यापार, कार्य का फल कर्म पर पड़ता है, कर्ता पर नहीं। जैसे, पायल पीती है, पायल चाय पीती है।
दिनेश खरीदता है, दिनेश खिलौने खरीदता है। इन वाक्यों में पीने तथा खरीदने की क्रिया का फल कर्ता पर नहीं, बल्कि क्रमशः चाय और खिलौनों पर पड़ता है। चाय और खिलौने कर्म हैं, अतः पीना और खरीदना सकर्मक क्रियाएँ हैं। इसी प्रकार पढ़ना, लिखना, खाना, बनाना, लाना, सुनाना, बेचना, देखना, खिलाना आदि सकर्मक क्रियाएँ हैं। सकर्मक क्रिया के भेद। वाक्य में कभी एक कर्म तो कभी दो कर्म का भी प्रयोग होता है। इसी दृष्टि से सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं। एक एक कर्मक क्रिया। जिस क्रिया का एक ही कर्म हो, वह एक कर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे गाय दूध देती है, मैं रोटी खाता हूँ, उसने गाना गाया। इन वाक्यों की क्रियाओं का कर्म एक एक ही है, अतः ये क्रियाएँ एक कर्मक हैं। दो, द्विकर्मक क्रियाएँ। जिन क्रियाओं के दो कर्म होते हैं, वे द्विकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। जैसे माँ बच्चे को रोटी खिलाती है, भाई बहन को उपहार देता है। इन वाक्यों की क्रिया के दो दो कर्म रंगीन शब्दों में हैं, अतः ये द्विकर्मक क्रियाएँ हैं। द्विकर्मक क्रिया का एक कर्म सजीव और एक कर्म निर्जीव होता है। सजीव कर्म गौण और निर्जीव कर्म मुख्य कर्म होता है। गौण कर्म में को चिन्ह लगा होता है और वह क्रिया से अलग होता है, जबकि मुख्य कर्म में को कारक चिन्ह नहीं होता और वह क्रिया के पास होता है। उपर्युक्त उदाहरणों में बच्चा और बहन गौण कर्म तथा रोटी और उपहार मुख्य कर्म है। दो, akarmak kriya. अजमा कर्मक अर्थात कर्म से रहित। जिस क्रिया का कर्म न हो और न होने की संभावना हो, उसे akarmak kriya कहते हैं। इस क्रिया के व्यापार कार्य का फल कर्ता पर ही पड़ता है, किसी और पर नहीं। जैसे अंजना दौड़ेगी, तारे चमकते हैं, राहुल ईमानदार है, रीना सोती है। उपर्युक्त वाक्यों में क्रिया का फल केवल कर्ता पर ही पड़ रहा है, किसी और पर नहीं। यहाँ प्रयुक्त क्रियाओं के कर्म नहीं हैं और इनके कर्म हो भी नहीं सकते। ऐसी क्रियाएँ akarmak kriya कहलाती हैं। इसी प्रकार ठहरना, हंसना, रोना, कूदना, भौंकना, डोलना, मरना, बरसना, घटना, उछलना, जागना, भागना आदि akarmak क्रियाएँ हैं। akarmak क्रियाएँ दो प्रकार की होती हैं। एक, पूर्ण akarmak kriya.
दो, अपूर्ण akarmak kriya. एक, पूर्ण akarmak क्रियाएँ। ये क्रियाएँ अवस्था बोधक, स्थित्यर्थक और गतिबोधक, गत्यर्थक होती हैं, जैसे क, बच्चा रो रहा है, रोने की अवस्था। ख, फूल खिल गया है, खिलने की अवस्था। इन वाक्यों की क्रिया से कर्ता की स्थिति या अवस्था का पता चलता है। अतः ये अवस्था बोधक पूर्ण akarmak क्रियाएँ हैं। क, गणेश पैदल जा रहा है। ख, बतखें पानी में तैर रही हैं। ग, पक्षी उड़ रहे हैं। इन वाक्यों में क्रिया के कर्ता गतिशील स्थिति में हैं। अतः ये गतिबोधक पूर्ण akarmak क्रियाएँ हैं। आना, जाना, दौड़ना, भागना, घूमना, उठना, गिरना, तैरना आदि गतिबोधक पूर्ण akarmak क्रियाएँ हैं। इन क्रियाओं के साथ स्थानवाची क्रिया विशेषण या अधिकरण कारक स्थानवाची शब्द प्रयुक्त होते हैं। दो, अपूर्ण akarmak क्रियाएँ। जिन क्रियाओं को पूर्ण रूप से अर्थ व्यक्त करने के लिए कर्ता से संबंध रखने वाले पूरक शब्दों की आवश्यकता होती है, उन्हें अपूर्ण akarmak क्रियाएँ कहते हैं। होना, लगना, रहना, निकलना, ठहरना, बनना आदि अपूर्ण akarmak क्रियाएँ हैं, जैसे क, रवि बहुत चालाक है। ख, शुभम बड़ा होकर डॉक्टर बनेगा। ग, उसका साथी तो बेईमान निकला। इन वाक्यों में चालाक, डॉक्टर, बेईमान शब्द पूरक हैं। इन्हें हटा देने से वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होता। सकर्मक और akarmak kriya की पहचान। एक, जहाँ वाक्य में प्रयुक्त क्रिया के साथ किसको, किसे, क्या शब्द लगाने से प्रश्नों के उत्तर मिले, वहाँ क्रिया सकर्मक होती है, जैसे कविता भजन गाती है। कविता क्या गाती है? कविता भजन गाती है। उसने हिरण को मारा। उसने किसको मारा? उसने हिरण को मारा। किंतु जब वाक्य में प्रयुक्त क्रिया से किसको, क्या प्रश्नों के उत्तर ना मिलें, तो वहाँ क्रिया अकर्मक होती है, जैसे रोहन जागता है। क्या या किसे जागता है? कुछ नहीं। कुत्ता दौड़ता है। क्या या किसे दौड़ता है? कुछ नहीं। ऐसी क्रियाओं के कर्म हो ही नहीं सकते। दो, akarmak kriya में न तो कर्म होता है और न होने की कोई संभावना होती है, जबकि सकर्मक kriya में या तो कर्म होता है और यदि नहीं भी होता तो होने की संभावना होती है, अर्थात लुप्त कर्म होने पर भी सकर्मक kriya होती है। जैसे शेखर बेचता है, कुसुम देखती है। इन वाक्यों में कर्म लुप्त है, किंतु उनके होने की संभावना है। जैसे शेखर कुछ न कुछ अवश्य बेच रहा है, जो कुछ वह बेच रहा है, वही कर्म है। कुसुम जो कुछ देखती है, वही कर्म है। तीन, वाक्य को भूतकाल में बदलिए तथा कर्ता के बाद ने लगाइए। यदि वाक्य अटपटा लगे तो akarmak kriya, और यदि वाक्य ठीक बने तो सकर्मक kriya होती है। जैसे क, पौधा बढ़ता है, पौधे ने बढ़ा, बच्चा उछलता है, बच्चे ने उछला। ख, रेखा देखती है, रेखा ने देखा, मोहित लिखता है, मोहित ने लिखा। यहाँ स्तंभ क में दी गई क्रियाओं को भूतकाल में बदलने पर वाक्य अटपटे बने, अतः ये akarmak क्रियाएँ हैं, जबकि स्तंभ ख की क्रियाएँ सकर्मक हैं। ख, प्रयोग अथवा संरचना की दृष्टि से क्रिया के भेद। प्रयोग अथवा संरचना के आधार पर क्रिया के निम्नलिखित भेद होते हैं। एक, सामान्य क्रिया। दो, संयुक्त क्रिया। तीन, नाम धातु क्रिया। चार, प्रेरणार्थक क्रिया। पांच, पूर्वकालिक क्रिया। छह, कृदंत क्रिया। एक, सामान्य क्रिया। जब क्रिया अपने मूल रूप में आती है तो उसे सामान्य क्रिया कहते हैं। जैसे क, सीता सेब लाई। ख, सुरेंद्र ने कपड़े बांटे। दो, संयुक्त क्रिया। किसी वाक्य में एक से अधिक धातुओं से बनी क्रियाएँ आएँ तो उन्हें संयुक्त क्रिया कहते हैं। जैसे क, मुकेश ने कमीज पहन ली। ख, मोहन ने पतंग फाड़ दी। इन वाक्यों में एक से अधिक धातुओं से बनी क्रियाएँ आई हैं। वाक्य क में पहन और ली, लेना। वाक्य ख में फाड़ और दी, देना क्रियाएँ हैं। प्रत्येक वाक्य में एक से अधिक क्रियाएँ हैं, इसलिए ये संयुक्त क्रियाएँ हैं। जिन वाक्यों में संयुक्त क्रियाएँ होती हैं, उनकी पहली क्रिया मुख्य क्रिया होती है। शेष क्रियाएँ मुख्य क्रिया की सहायक होती हैं। इन क्रियाओं को रंजक क्रिया कहते हैं। ये मुख्य क्रिया का अंग बन जाती हैं तथा उसके प्रभाव को बढ़ा देती हैं। तीन, नाम धातु या नामिक क्रिया। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि शब्दों से बनने वाली क्रियाएँ नाम धातु या नामिक क्रियाएँ कहलाती हैं। जैसे नकुल दरवाजा रंगने लगा है।
ख, हमें अच्छाइयों को अपनाना चाहिए। ग, दिनेश पाठ दोहराने लगा। ख, मोहन का बड़बड़ाना सिर में दर्द कर देता है। इन वाक्यों में रंगना, अपनाना, दोहराना और बड़बड़ाना नामिक क्रियाएँ हैं। ये क्रियाएँ रंग, संज्ञा, अपना, सर्वनाम, दोहरा, विशेषण और बड़बड़ अनुकरणवाची शब्दों से बनी हैं। अन्य कुछ नामिक क्रियाएँ निम्नलिखित हैं। संज्ञा शब्दों से लात, लतियाना, बात, बतियाना, शर्म, शर्माना, दुख, दुखाना। सर्वनाम शब्दों से अपना, अपनाना, विशेषण शब्दों से दुबला, दुबलाना, गर्म, गरमाना। अनुकरणवाची शब्दों से टिम टिम, टिमटिमाना, ठक ठक, ठक ठकाना, थप थप, थप थपाना। चार, प्रेरणार्थक क्रिया। जिस क्रिया को कर्ता स्वयं न करके दूसरों को करने के लिए प्रेरित करता है, उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। जैसे क, सौरभ मीना को मराठी पढ़ाता है। ख, अजय दादाजी को सड़क पार कराता है। प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होती है। एक, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया। जब कर्ता स्वयं भी कार्य में सम्मिलित होता हुआ प्रेरणा देता है, जैसे क, पिताजी ने बेटे को दवा दिलाई। ख, मिंटू बिल्ली को दूध पिलाता है। दो, द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। जब कर्ता स्वयं कार्य में सम्मिलित न होकर केवल प्रेरणा देता है, जैसे क, माँ नौकरानी से बच्चे को दूध पिलवाती है। ख, डॉक्टर नर्स से रोगी को दवा दिलवाता है। प्रेरणार्थक क्रिया की रचना के लिए मूल क्रिया में आना और वाना प्रत्यय जोड़ते हैं। क्रिया का सामान्य रूप, प्रथम प्रेरणार्थक, द्वितीय प्रेरणार्थक, पढ़ना, पढ़ाना, पढ़वाना, लिखना, लिखाना, लिखवाना, चलना, चलाना, चलवाना, लड़ना, लड़ाना, लड़वाना, सोना, सुलाना, सुलवाना, जलना, जलाना, जलवाना, पीना, पिलाना, पिलवाना, खाना, खिलाना, खिलवाना, सीखना, सिखाना, सिखवाना, बोलना, बुलाना, बुलवाना, धोना, धुलाना, धुलवाना, भागना, भगाना, भगवाना, उड़ना, उड़ाना, उड़वाना, कूदना, कुदाना, कुदवाना, जोड़ना, जुड़ाना, जुड़वाना। पाँच, पूर्वकालिक क्रिया। किसी वाक्य में मुख्य क्रिया से पहले होने वाली क्रिया पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है, जैसे क, राम नहाकर पूजा करने लगा। ख, सीता ने कविता सुनाकर पुरस्कार जीता। उपर्युक्त वाक्यों में नहाकर, सुनाकर पूर्वकालिक क्रियाएँ हैं, क्योंकि ये मुख्य क्रियाओं करने लगा तथा जीता से पहले पूरी हो गई हैं। छह, मिश्र क्रिया। जिस क्रिया की रचना मूल क्रिया से पहले संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण जोड़कर की जाती है, उसे मिश्र क्रिया कहते हैं। जैसे संज्ञा जमा क्रिया, भूख लगना, नींद आना, स्मरण करना, दर्शन करना आदि। सर्वनाम जमा क्रिया, अपना लगना, पराया लगना, ऐसा लगना, वैसा लगना आदि। विशेषण जमा क्रिया, अच्छा लगना, बुरा लगना, गर्म करना, ठंडा लगना आदि। क्रिया पर लिंग, वचन, पुरुष का प्रभाव। Effect of gender, number and person on verb. kriya एक विकारी शब्द है। यह कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार बदलती रहती है। लिंग का प्रभाव। क्रिया का लिंग कर्ता या कर्म के लिंग के अनुसार बदलता रहता है। यदि कर्ता अथवा कर्म पुल्लिंग है तो क्रिया आकारांत हो जाती है, और यदि कर्ता अथवा कर्म स्त्रीलिंग है तो क्रिया ईकारांत हो जाती है, जैसे पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। सोहन आया, कविता आई। उसने दूध मांगा, उसने कॉफी मांगी। वह कल यहाँ रहा था, वह कल यहाँ रही थी। वचन का प्रभाव। क्रिया का वचन भी वाक्य के कर्ता अथवा कर्म के वचन के अनुसार बदलता रहता है। यदि कर्ता अथवा कर्म एक वचन के हैं तो क्रिया भी एक वचन की रहती है, और यदि कर्ता अथवा कर्म बहुवचन के हैं तो क्रिया भी बहुवचन की हो जाती है, जैसे एक वचन, बहुवचन, मैं पढ़ा, हम पढ़े, वह गाता है, वे गाते हैं, कविता ने केला खाया, कविता ने केले खाए। पुरुष का प्रभाव। भूतकाल की क्रियाओं पर पुरुष का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जैसे उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। मैंने अखबार पढ़ा, तुमने अखबार पढ़ा, उसने अखबार पढ़ा। हमने कहानी सुनी, आपने कहानी सुनी, उन्होंने कहानी सुनी। हम बोले, आप बोले, वे बोले। अन्य कालों में क्रिया के रूप पुरुष के अनुसार बदल जाते हैं, जैसे मैं गाऊँगा, तुम गाओगे, वह गाएगा। अब हम देखें, अब तुम देखो, अब वह देखे। आओ दोहराएँ। किसी कार्य का करना या होना क्रिया कहलाता है। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और akarmak kriya. सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, एक कर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण से बनाई जाने वाली क्रियाएँ नाम धातु या नामिक क्रिया कहलाती हैं। किसी ध्वनि के अनुकरण पर बनी क्रिया अनुकरणात्मक क्रिया कहलाती है। जब क्रिया अपने मूल रूप में प्रयोग होती है तो सामान्य क्रिया कहलाती है। मुख्य क्रिया से पहले संपन्न होने वाली क्रिया पूर्वकालिक क्रिया होती है। मुख्य क्रिया को विशेषता प्रदान करने वाली क्रियाएँ रंजक क्रियाएँ कहलाती हैं। क्रिया एक विकारी शब्द है। इसमें लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार परिवर्तन हो जाता है।